सजनों, सबडी जी मतंग रिसी के आस्रम में रहती थी, बहुत कुरूप लेकिन संत की सेवा करती, उनके गुरू मतंग जी ने कहा था सबडी, तुम आस्रम में इंतजार करना एक दिन भगवान तुम्हारे यहां जडूर आएंगे एक दिन सबडी जी जमीन में ज़ारू लगा रही थी, रास्ता साफ कर रही थी, और सबडी जी के ज़ारू से एक पत्थल का टुकड़ा छिटक करके एक महात्मा के चरन में लग गया महात्मा जी सबडी जी को खूब डाटने लगे, कि यह अपवित्र सबडी मेरा सपर्स कर दी सबडी जी रोने लगी, महात्मा जी सबडी को डाट के जब पंपा सरोबर में श्नान करने गए तो संत और भक्त के अपड़ाद के कारण पंपा सरोबर का जल गंदा हो गया उसमें कीरे पड़ गये लेकिन महात्मा उन्हे सोचा कि नीच जाती का सपर्स हो गया इसलिए गंदा जल हो गया ऐसा नहीं था सबडी जी भक्त हैं और भक्त के अपमान का फल मिला पंपा सरोबर का जल गंदा हुआ लेकिन जब स्रीराम आए सबडी मां के आसरम में बेड खाए नवधा भक्ति का उपदेश दिये उसके बाद महात्मा उन्हें कहा महराज पंपा सरोबर का जल गंदा हो गया है उसको साफ कर दीजिए राम जी ने कहा हम क्या करें कहा आप भगवान है कुछ करिए भगवान स्री राम कहते है चलिए प्रयास करेंगे भगवान स्री राम पंपा सरोबर में पहुँचे सजनो लेकिन जैसे ही अपने चरन को पंपा सरोबर के जल में दिया तो जल साफ होने के बजाय और ज़्यादा गंदा हो गया छोटे छोटे कीडे बड़े बड़े हो गए रिश्यों ने कहा जल कैसे साफ हो राम जी ने कहा जब सबडी मा का चरन पंपा सरोबर के जल में पड़ेगा तब जल बिल्कुल सुद्ध हो जाएगा सब ने कहा सबडी नीच जाती की है इसी के कारण तो गंदा हुआ है भगवान ने कहा नहीं इसके अपमान के कारण गंदा हुआ है सबडी मा से सब लोग कहिए पंपा सरोबर के जल में चरन दे रिश्यों ने निवेधन किया सबडी मा ने जैसे ही चरन रखा पंपा सरोबर का पूरा जल सक्ष हो गया बोले सबडी माता की जै